सोशल मीडिया को वैचारिक प्रदूषण से बचाना जरूरी। आइए इस विषय पर जानते हैं जबलपुर के प्रतिष्ठित पत्रकार, सामाजिक चिंतक एवं विचारक श्री रविंद्र बाजपेई के विचार। एक दशक से भी ज्यादा बीत गया मुझे Facebook पर आए हुए। शुरुआत में रोमन में लिखता था, अर्थात अंग्रेजी लिपि में हिंदी। फिर गूगल ट्रांसलेट ने देवनागरी में लेखन की सुविधा उपलब्ध करा दी। उसके बाद मैं हिंदी में ही लिखने लगा। एक पत्रकार होने के नाते मेरा प्रयास सदैव ये रहा कि मैं इस माध्यम के साथ जुड़े सोशल शब्द की गरिमा बनाए रखूं। शुरुआत में हल्के फुल्के विचार भी रखे, किंतु धीरे धीरे महसूस हुआ कि यह स्तरीय भाषा में अपनी बात रखने का सशक्त और सरल माध्यम है। वैचारिक भिन्नता के बावजूद हजारों ऐसे मित्र जुड़ते गए जिन्होंने अभिव्यक्ति के स्तर को सदैव बनाए रखा। मेरा ये अनुभव है कि यदि सकारात्मक सोच के साथ अपने विचार सहजता से रखें तो असहमति रखने वाले भी आपके प्रति सौजन्यता से पेश आते हैं। मेरे अभिन्नतम मित्रों में घोर आलोचक भी हैं, किंतु मैं उनके प्रति सम्मान का भाव रखता हूं क्योंकि उनकी तीखी बातें मुझे अपने आप को समझने और आवश्यकतानुसार सुधार हेतु प्रेरित करती हैं। मैं राजनीति शास्त्र का विद्यार्थी रहा हूं और मेरा जन्म ऐसे परिवार में हुआ जहां राजनीति घुट्टी में पिलाई गई थी, किंतु मैं उससे बचकर पहले बैंक अधिकारी की भूमिका में आया और जब लगा कि वह रास नहीं आ रही तो पत्रकार बन बैठा। उस नाते मेरी सफलता या असफलता का आकलन तो पाठक गण नित्य प्रति मेरे अखबार के माध्यम से करते होंगे, किंतु सोशल मीडिया पर भी मुझे हजारों मित्रों का प्यार Facebook के साथ ट्विटर और ब्लॉगर के तौर पर मिलता रहा है। मेरा मानना है ये इस माध्यम का सही तरीके से उपयोग करने से ही संभव हो सका। मुझे आश्चर्य मिश्रित प्रसन्नता होती है जब किसी साधारण सी पोस्ट को मित्रों का अच्छा प्रतिसाद मिलता है, क्योंकि वह हम सबकी जिंदगी से जुड़ी होती है। राजनीति और उससे जुड़ी टिप्पणियां पत्रकार होने के नाते मैं करता ही रहता हूं, किंतु जब किसी सामाजिक या पारिवारिक विषय पर लिखे विचारों को पसंद किया जाता है और मित्रगण उसे शेयर करते हैं, तब उसकी पुनरावृत्ति हेतु मैं उत्साहित हो जाता हूं। यही वजह है कि मुझे इस मंच का उपयोग व्यर्थ की छींटाकशी और चुटकुलेबाजी के लिए करना रुचिकर नहीं लगता। हम सभी महसूस करते हैं कि आजकल वायु प्रदूषण से ज्यादा वैचारिक प्रदूषण होता जा रहा है, जिसके लिए सोशल कहे जाने इस माध्यम पर भी उंगलियां उठती हैं।
ये देखकर मैं निवेदन करना चाहूँगा कि इस माध्यम को इसके नाम के अनुरूप बनाए रखें एवं ऐसे विचारों एवं व्यक्तियों का पूरी तरह तिरस्कार करें जो इस पर किसी भी प्रकार की गंदगी फैलाते हों। यद्यपि यह खुला मंच है जिस पर किसी को आने से हम नहीं रोक सकते, लेकिन दूर रहना तो हमारे हाथ में है। अतः ऐसे लोगों को पूरी तरह से उपेक्षित करें जो स्तरहीन सामग्री परोसते हैं। भले ही आपकी मित्र संख्या कम हो, लेकिन यदि वह गुणवत्ता युक्त है तब ही आप इस माध्यम का सही आनंद ले सकेंगे।